नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनिश शर्मा और स्वागत है आपका आपके अपने चेनल शाइनिंग इंडिया पर दोस्तों आज के वीडियो में जानिए मध्य प्रदेश के बुंदेलकंड शेत्र में इस्थीत भगवान शेव के दिव्य और चमतकारिक धाम जटा शंकर मंदिर के बारे में इस पवित्र धाम को बुंदेलकंड के केदार नात की संग्या दी गई है आप इसी बास से इस धाम की महिमा का अंदाजा लगा सकते हो तो आईए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजेगा क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाते रहते हैं दोस्तों जटा शंकरधान मध्य प्रदेश के बुंधेलकंट शेत्र के चतरपुर जिले की बिजावर तहसिल के अंतरगत आता है तहसिल मुख्यालय बिजावर से इसकी दूरी लगबग 15 किलोमेटर और जिला मुख्यालय चतरपुर से इसकी दूरी लगबग 50 किलोमेटर है ये दिव्य मंदिर चारों तरफ से पहाडों से घीरा हुआ है और यहां के परवतों का द्रश्य जटाओं के समान प्रतीत होता है इसलिए जिस्तान का नाम करण जटाशंकर रखा गया इस प्राचीन मंदिर में गोमुख से पानी की जलधारा गिरती है जिससे भगवान शिव का जलाविशेक होता है और यह जलधारा निरंतर बहती रहती है जटाशंकर धाम पर तीन छोटे-छोटे कुंड भी देखने को मिलते है आश्यरी की बात यह है कि इन कुंडों का पानी हमेशा मोसम के विपरित रहता है ठंड के मोसम में यह पानी गर्म हो जाता है तो गर्मी के मोसम में यह पानी ठंडे में परिवर्तित हो जाता है इसके साथ ही इन कुंडों का पानी कभी भी समाप्त नहीं होता मानिताओं के अनुसार इन जल कुंडों में इसनान करने से सबी रोग बादाएं दूर हो जाती है दोस्तों बात करें इस मंदिर के इतियास की तो इस मंदिर का इतियास चौदवी शताबदी का है लोगों की मानिताओं के अनुसार इस मंदिर का निर्मान चौदवी शताबदी में करवाया गया था एसा कहा जाता है कि विवस्तु नाम के राजा को भगवान शिव ने स्वप्ण में दर्शन देकर अपना इस्थान बताया था उसके बाद राजा ने अपने सेनिकों के साथ उस इस्थान को खोजा और शिवलिंग की प्रांट प्रतिष्टा करवाई साथी हवन करवाया इस तरह इस धाम की निव रखी गई थी दोस्तों इस मंदिर के आजपास का नजारा मन को आनंदित कर देता है यहाँ पर प्रक्ति को महादेव जी का जलाबिशे करने का सोभाग्य प्राप्त हुआ है वेसे तो बारा महीने यहाँ जर्णा भैता रहता है लेकिन मानसुन के मुसम में यह द्रश्य और भी अधिक विहंगम लगने लगता है दोस्तों महा शिवरात्री के पावन अवसर पर जटाशंकर धाम में विशेश पूजा अर्चना की जाती है यहाँ पर सावन के महीने में बड़ी संख्या में लोग दर्शन के लिए पहुशते हैं इस मंदिर पर सबसे ज़्यादा अमावस्या के दीन भीड लगती है शेत्र में नए वहान लाने पर सबसे पहले जटाशंकर धाम लाया जाता है दोस्तों इस पवित्र मंदिर पर शद्धालों की अपार शद्धा और अटूट विश्वास है उनके विश्वास को भगवान महादेव जी यहाँ चमतकार के रूप में परिवर्तित कर देते हैं और उनकी सभी मनुकामनाए इस धाम पर पूरी हो जाती है और ये सिंसिला सदियों सदियों से निरंतर चला आ रहा है उमीदे दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और कमेंट करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद और आपार जै हिंद फर हर महादेव